हेलो एवरीवन, इस वीडियो में कुछ और कॉन्सेप्ट्स हम क्लियर करेंगे और ये कॉन्सेप्ट्स फ्रेंड्स सिर्फ और सिर्फ एनटीए के लिए ज़रूरी नहीं है। ये जो भी SOCIOLOGY से रिलेटेड हमारे एग्ज़ाम होते हैं, लाइक UPPGT हो गया आपका, DSSB का एग्ज़ाम हो गया, और अभी ये सारे एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और आपके एग्ज़ाम्स जो पीएचडी के लिए एंट्रेंस होते हैं या M.A. के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होते हैं, तो वो सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप इन वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करें ताकि और लोगों तक भी ये पहुँच सकें। एंड लाइक सब्सक्राइब तो आप कर ही सकते हैं। ओके, चलिए शुरू करते हैं। पहला जो कॉन्सेप्ट है वो है हैबिटस। सबको पता है कि हैबिटस जो है अभ्यस्त व्यवहार की जो अवधारणा है वो पियरे बॉर्डियू की है। पियरे बॉर्डियू की ये ऐसी अवधारणा है जिसमें उन्होंने ऐसा बोला था कि यह जो है एक मनोवृत्ति होती है जो कि व्यक्ति को एक निश्चित ढंग से व्यवहार करने अथवा न करने के लिए प्रवृत्त करती है। ठीक है, क्या होती है? एक मनोवृत्ति होती है कि व्यक्ति को वो, वो व्यवहार वो करे या ना करे उसके लिए वो प्रवृत्त करती है। और ये जो व्यवहार होता है वो अभ्यस्त व्यवहार, उसमें विगत अनुभवों के आधार पे जो है ये व्यवहार को सक्रियता प्रदान किया जाता है। चलिए इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि अगर किसी व्यक्ति को चार बजे सोने की उठने की आदत है, जैसे मुझे चार बजे उठने की आदत है तो मुझे चार बजे उठ के बहुत अच्छा फील होता है, ठीक है, और इस वजह से मैं चार बजे उठती हूँ। और मैंने ये अनुभव इस वजह से प्राप्त किया कि मैं किसी दिन आठ बजे उठी और मेरा पूरा दिन ख़राब हो गया, मुझे अच्छा नहीं लगा, या फिर फैमिली से होता है कि सुबह उठना चाहिए, दिमाग तेज़ होता है, हम स्वस्थ रहते हैं, इस तरीके के अनुभव हमें होते हैं और उस आधार पर हम उस व्यवहार के लिए अभ्यस्त हो जाते हैं, ठीक है, और उस व्यवहार को सक्रियता प्रदान करते हैं। तो इसको इन्होंने हैबिटस कहा था। और ये जो हैबिटस होता है वो व्यक्तियों का निर्माता होने के साथ साथ व्यक्तियों द्वारा ही निर्मित होता है, यानी यह उत्पादक और उत्पादनकर्ता दोनों एक साथ होता है। तो कहने का मतलब इतना बड़ा इसको समझाना, ये तो ठीक है कि हमें पता है कि हैबिटस जो है वो बॉर्डियू का है, लेकिन अभी एग्जाम में ऐसे पूछ रहे हैं कि अच्छा ठीक है, अगर एग्जाम में ये आ जाए कि हाँ ये व्यक्तियों द्वारा निर्मित होता है, ये व्यक्तियों द्वारा नहीं निर्मित होता है, या फिर ये भी पूछ सकते हैं कि व्यक्तियों को ये नियंत्रित करता है, मतलब निर्माता होता है या नहीं होता है। तो इस तरीके से लाइन देके और इसके बारे में पूछा जा सकता है। इसलिए हमें अब थोड़े कॉन्सेप्ट जो हैं उनके बारे में डीपली भी जानना ज़रूरी है। तो हमारा हैबिटस क्लियर होता है। अब चलते हैं हेजीमनी। हेजीमनी की अवधारणा जो है वो एंटोनियो ग्राम्स्की की है। इसको कहते हैं आधिपत्य या प्रभुत्व, ठीक है, हेजीमनी आधिपत्य या प्रभुत्व। अ, इनकी बहुत अ, अच्छी परिभाषा है और इन्होंने सिविल सोसाइटी का भी कॉन्सेप्ट दिया था। और ये परिभाषा इनकी आ भी चुकी है कि जो राजनीतिक और वैचारिक साधनों के सम्मिश्रण द्वारा एक वर्ग दूसरे वर्ग पर प्रभुत्व स्थापित करता है, तो ये किसने कहा था? तो ये जो है वो एंटोनियो ग्राम्स्की का कहा ने ही कहा था। कहने का मतलब ये है कि जो विचारधारा आइडियोलॉजी है ना, उसके आधार पे ही उसको साधन बना के क्या किया जाता है, आधिपत्य स्थापित करने में जो सिविल सोसाइटी होती है वो सफल हो जाती है, ठीक है। तो ये इनकी अवधारणा है। तो राजनीतिक और वैचारिक साधनों के सम्मिश्रण द्वारा एक वर्ग से दूसरे वर्ग पर प्रभुत्व स्थापित करना, मतलब हेजीमनी स्थापित करना ही इनो इनकी आधिपत्य की अवधारणा होती है। ओके, अगला देखते हैं क्या है, इनविजिबल रिलीजन। इनविजिबल रिलीजन जो है एक बुक ही है जो कि लुकमैन की है, इन्होंने इसकी अवधारणा दी थी। और इनविजिबल रिलीजन को समझ लेते हैं। इनविजिबल रिलीजन जो है लुकमैन ने जो पारंपरिक धर्म के समाजशास्त्र द्वारा ईसाई धर्म के प्रति अपनाए गए संकुचित दृष्टिकोण को की आलोचना करते हुए इनविजिबल रिलीजन का कॉन्सेप्ट दिया था। उन्होंने कहा कि जो आधुनिक और नगरीय उपभोक्तावादी समाज हैं वो में व्यक्तिवादिता और पवित्रता जैसे लक्षण होते हैं जो कि अदृश्य धर्म है। कहने का मतलब ये है कि नहीं, हम कहते हैं कि हम सेकुलर सोसाइटी हैं, लेकिन कुछ ऐसी व्यक्तिवादिता और पवित्रता, अनुभवात्मकता जैसे कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो अदृश्य धर्म के रूप में, तत्व के रूप में काम करते हैं। तो इसी इनके इनविजिबल रिलीजन ने जो सेकुलराइजेशन है, जो पारंपरिक दृष्टिकोण चला आ रहा है, उसके समक्ष एक चुनौती उपस्थित कर दी थी, ठीक है। तो ये इनविजिबल रिलीजन इनका कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट देखते हैं फॉल्स कॉन्शियसनेस। फॉल्स कॉन्शियसनेस मतलब कि मिथ्या चेतना। जानते हैं कि इसकी अवधारणा, ये चीज़ की बात जो है कार्ल मार्क्स के इनके सारी कृतियों में बहुत गहराई से मिलता है। तो इसको सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि जब साम्यवाद की ओर जो भी सर्वहारा वर्ग जो है वो कदम बढ़ाता है तो उसको ऐसा प्रतीत होता है कि वो उस उसको फिर जाके जानकारी मिलती है कि पूंजीपति वर्ग जो है वो कैसे उनको प्रभावित कर रहे हैं, उनको गलत चेतना में रखे हुए हैं। तो यही जो है वो मिथ्या चेतना जब उसकी टूटती है तो वो वर्ग चेतना में बदल जाती है। वही class itself and class for itself, दो इनके कॉन्सेप्ट्स हैं। तो ये इस वजह से इन्होंने बोला था कि वो एक मिथ्या चेतना में रहते हैं। जो सर्वहारा वर्ग है उनके ऊपर जो पूंजीपति वर्ग है वो एक ऐसी परत चढ़ाए हुए होते हैं विचारों की कि ये समझ नहीं पाते हैं। वो समझते हैं कि यही असली है तो यही हमारा जीवन है, लेकिन उन्हीं बेड़ियों को जब वो तोड़ने की तरफ अग्रसर होते हैं तो ये मिथ्या चेतना टूटता है और फिर वो चेतना को, वो चेतना जो होती है वो वर्ग चेतना में बदल जाती है। अगला जो है वो है फॉल्सिफिकेशन, मतलब मिथ्याकरणवाद। ये जो है ये भी क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में। इसका मतलब होता है मिथ्याकरण वाद, इसको दिया था किसने, कार्ल पॉपर ने। और ये सिद्धांत जो है वो ये मानता है कि कोई भी प्राकल्पना होती है, हाइपोथेसिस होता है, उसके परीक्षण के लिए उन्हें असत्य करार दिए जाने के कारण ही संभव है कि उनका परीक्षण असत्य करार देने से ही वो सिद्ध होगा कि वो वैज्ञानिक प्रगति में है या नहीं है। और इसकी जो है आलोचना की थी थॉमस कुहन ने। उन्होंने कहा था कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, जबकि इन्होंने कहा था कार्ल पॉपर ने कि अगर हमें वैज्ञानिक प्रगति की जांच करनी है तो कोई भी अगर सिद्धांत बन रहा है तो हमें उसके असत्यता को जांचना है, मतलब उसकी मिथ्यता को सिद्ध करना है, फिर नवीन प्राकल्पना बनाई जाएगी और अगेन हम उस नवीन प्राकल्पना की मिथ्याकरण करेंगे और ये इस प्रक्रिया से गुजरना होता है। तो वो वैज्ञानिक प्रगति इस चीज़ को उन्होंने माना है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में आ भी चुका है। नेक्स्ट जो है वो है अमोरल फैमिलिज्म। इसको एडवर्ड सी बेनफील्ड ने दिया हुआ था और ये moral basis of backward society एक इनकी बुक है उसमें दिया है। अमोरल जो फैमिलिज्म है इसका मतलब ये है कि निनैतिक परिवारवाद, निनैतिक परिवारवाद मतलब इसमें मॉरलिटी नहीं है, ठीक है, परिवारवाद की बात हो रही है। तो सबसे पहले हम समझते हैं परिवारवाद क्या होता है। जैसे कि व्यक्तिवाद होता है कि व्यक्ति के हितों को ध्यान में रखा जाता है, ऐसे परिवारवाद का मतलब होता है कि जो सामाजिक संगठन का एक ऐसा स्वरूप परिवारवाद कहलाएगा जिसमें पारिवारिक मूल्यों को अत्यधिक महत्व दिया जाएगा, व्यक्तिगत नहीं पारिवारिक मूल्यों को। तो ये जो अमोरल फैमिलिज्म की अवधारणा बेनफील्ड ने दी है उसमें उन्होंने इटली के एक गांव का अध्ययन किया था और वहाँ पे पाया था कि वो क्यों नहीं परिवर्तित हो रहे हैं या फिर क्यों वो आगे नहीं बढ़ रहे हैं संपूर्ण गांव, क्यों? क्योंकि वो एक साझा समस्या को आ, साझा कर रहे हैं कि अपने हितों को नहीं ऊपर रख रहे हैं, वो गाँव के हितों को ऊपर रख के जो है वो इस चीज़ों को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस वजह से एक यहाँ से इनकी जो स्टडी की थी इन्होंने, तो वहीं से ये अमोरल फैमिलिज्म की अवधारणा निकल के आई थी एडवर्ड सी बेनफील्ड की। ओके, नेक्स्ट देखते हैं जीनियोलॉजी ऑफ पावर। जो मिशेल फूको हैं इन्होंने जीनियोलॉजी ऑफ पावर की जो है अपने उसमें स्टडी में यूज़ किया था। जैसे कि पावर तो शक्ति को शक्ति पता है, पावर को हम शक्ति कहते हैं, ज्ञान की शक्ति मतलब ज्ञान और शक्ति, उस ज्ञान की आनुवांशिकी मतलब वंशावली, ज्ञान कैसे विकसित हुआ, वो ज्ञान आ, मतलब कैसे वो समृद्ध हुआ, इस चीज़ पे इनका जो भी लेखन था इसी पे केंद्रित रहा था। इन्होंने इन विषयों की खोजबीन करनी चाहिए कि ज्ञान की क्या आनुवांशिकी रही। जैसे कि हम कहते हैं कि मनुष्य जो है वो एक बनमानुष का है, उसका ऐसे था पहले पूर्वज ऐसे थे, फिर हम धीरे धीरे बढ़े हुए हैं, हमारी जो भी है इसको हम कहते हैं जीनियोलॉजी, वंशावली। तो उसी आधार पे इन्होंने बोला कि ज्ञान की क्या वंशावली है, ज्ञान कैसे आगे बढ़ा, ज्ञान की का विकास कैसे हुआ। तो इन्होंने इसको अपने स्टडी बनाया ज्ञान की अनुवांशिकी, जिसको कहा इन्होंने जीनियोलॉजी ऑफ पावर या फिर शक्ति की अनुवांशिकी। और इनके आपको पता है कि हर इनके उसमें प्रवचन जो है वो बहुत ही इनका इम्पोर्टेंट एक और कॉन्सेप्ट है कि हर चीज़ जो है वो ज्ञान से निर्धारित नियंत्रित हो सकता है। जो ज्ञानी लोग होते हैं जिनके पास जैसे डॉक्टर हो गए, वकील हो गए, बड़े बड़े इंजीनियर हो गए, विशेषज्ञ हो गए किसी चीज़ के, तो वो क्या होते हैं, वो एक विशिष्ट होते हैं और वो अपने ज्ञान के आधार पे सामान्य जनमानस पे अपनी प्रभुता बनाए रखते हैं। तो ये ये कॉन्सेप्ट जो है इनका है और इसको इन्होंने लिया था जो है वो नित्से के शक्ति के दर्शन शास्त्र से।
अगला जो है कॉन्सेप्ट ये आपको पता है ग्लोबल सिटी है, जो कि ससेस का ससेन ने लिखा, अ, मतलब इनका कॉन्सेप्ट था, एंड ग्लोबल विलेज दोनों एक जगह मैंने लिख दिया है, मार्शल मैकलुहान का था। ओके, ग्राउंडेड थ्योरी जो है ग्लेसर एंड स्ट्रॉस का है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो ग्राउंडेड थ्योरी है इन्होंने ग्लेसर एंड स्ट्रॉस ने इसका जो ये वो लेविस स्ट्रॉस नहीं है, अनसेम स्ट्रॉस है, इनका नाम है अनसेम स्ट्रॉस। इन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ में इन दोनों ने अपना स्टडी किया था। जैसे कि हॉस्पिटल में कुछ पेशेंट्स थे जो कि मरने वाले थे, तो वो अपना कुछ अनुभव लिख रहे थे, तो इन्होंने ग्राउंडेड थ्योरी के बारे में बताया कि ये इंडक्टिव मैथडोलॉजी पे काम करता है, जो कि एक सिस्टमेटिक गाइडलाइन देता है क्वालिटेटिव डाटा को गैदर करने के लिए, एनालिसिस करने के लिए और उसको फिर कंसेप्चुलाइज करने के लिए, ताकि हम एक थ्योरी कंस्ट्रक्ट कर सकें। तो ये इनका जो है बुनियादी सिद्धांत, इसको कहते हैं ग्राउंडेड थ्योरी कहते हैं। नेक्स्ट है इन ग्रुप, मतलब कि अंतर समूह, ये तो सबको पता है कि किसका है, ये समनर का है। एंड ग्रुप मैरिज की बात की है मॉर्गन ने, इन्होंने मॉर्गन ने पहले समूह विवाह की बात की, फिर समरक्त विवाह की बात की थी, फिर इन्होंने सिंडेस्पियन, फिर पितृसत्तात्मक और फिर एक, एक विवाही और एक परिवार की तरफ इनका रुझान बढ़ता चला गया। तो ये इनका परिवार में भी पूछ देता है, उद्विकास और विवाह में भी पूछ देता है। आगे हम देखते हैं, ये जो है एक कॉन्सेप्ट है कि किबुत्तिज्म, ये कोई सामुदायिक बस्ती को कहते हैं, ठीक है, एक बस्ती है ये। ये कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है कि ये बस्ती है ना कि कोई जनजाति है, ऐसा कुछ नहीं है। ये किबुत्तिज्म एक सामुदायिक बस्ती होती है। हम्म। अगला है किन, मतलब नातेदार। तो जीपी मर्डॉक ने तीन तरह के नातेदार बताए भी थे, जो प्राथमिक नातेदार, द्वितीयक नातेदार और तृतीयक नातेदार। प्राथमिक नातेदार में कितने संबंधी होते हैं? आठ, द्वितीयक में तैंतीस और एक सौ इक्यावन तृतीयक में होते हैं। लेजेस फेरी नेक्स्ट जो देखते हैं हम क्या है, वो है लैग्यू एंड पैरोल, फर्डिनांड डी सोसरे भाषा शास्त्र से लिया गया है। तो इसमें अगर हम बात करें, लैग्यू उन्होंने कहा था व्याकरणात्मक व्यवस्था को कहा था, और जो पैरोल होता है जो कि हम रोज़मर्रा के जीवन में हम वास्तविक हमारी जो बोली होती है उसको कहा था, यानी ये व्याकरण से संबंधित है, ये हमारी रेगुलर बोली से संबंधित है। नेक्स्ट है मैक्स वेबर का। मैक्स वेबर ने जो है लेजिटिमेसी की बात की थी, वैधता की बात की थी, जिसके पीछे जो है समाज की स्वीकृति होती है। और एक होता है वैधता तो होता ही है, लेकिन एक वैधानिकरण होता है, जो ये दोनों जो है कॉन्सेप्ट वो उसमें डिफरेंस होता है। अगला जो है वो है लेजर कॉन्सिपिसियस जो है वेबलन का है, इसको कहते हैं दर्शकीय अवकाश, दर्शकीय उपभोग जिसको हम कहते हैं कि इस अवधारणा को विलासी वर्ग के लिए के संदर्भ में इसका उपयोग किया था थर्स्टिन वेबलन ने। नेक्स्ट है जो है वो है लिमिनैलिटी, मतलब वॉन गैनप का है। ये थ्योरी इन्होंने अपने रिट्स ऑफ पैसेज में दी थी, और जिसमें इन्होंने बताया था कि लिमिनैलिटी जो है वो अंतरालिक अवस्था होती है, जो जब हम जीवन पथ का अपना संस्कार करते हैं तो उसमें जो बीच की त्रिशंकु अवस्था होती है उसको इन्होंने लिमिनैलिटी की संज्ञा दी थी। तो ये कुछ कॉन्सेप्ट्स थे, I hope आपको अच्छे लगे होंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।